हेलो, नमस्कार सभी को। देखो, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग बोर्ड, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग अब उम्मीदवारों को एक महीने और करना होगा इंतज़ार। जो हाई कोर्ट ने जो अगली डेट देनी थी, तब जो फैसला आया कि उन्होंने प्रोसेसिंग फ़ीस जमा नहीं करवाई, तब उन्होंने अगली डेट नहीं दी थी और कल शाम तक उन्होंने अगली डेट दे दी थी और अगली डेट उन्होंने दी थी तीन अक्टूबर। देखो, हाई कोर्ट ने ऑर्डर में प्रोसेसिंग फ़ीस जमा नहीं कराने का किया जिक्र, अगली सुनवाई तीन अक्टूबर को होगी, भर्तियाँ लटकी, जब तक अदालत नहीं कहेगी किसी भी ग्रुप का पेपर नहीं हो सकेगा। तो अब अगली सुनवाई तीन अक्टूबर को होगी, तब तक आपका न तो कोई एग्ज़ाम होगा और न ही कोई रिजल्ट जारी किया जाएगा। उलझता जा रहा है ग्रुप सी पदों की भर्ती का मामला। तो जो ग्रुप सी की जो भर्ती चल रही है उसका मामला ज़्यादा ही क्या होता जा रहा है, उलझता जा रहा है। इसके अलावा मैं बताऊं आपको, देखो, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग जिन ग्रुपों का पेपर लेना चाहता था उन ग्रुपों के उम्मीदवारों को अब एक और महीने इंतजार करना पड़ेगा। पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट में अब अगली सुनवाई तीन अक्टूबर को होगी। Chief justice Ravishankar Jha, justice Arun Palli की खंडपीठ का अंतरिम आदेश दो सितंबर को अपलोड हुआ है। इस अंतरिम आदेश में लिखा, ऑफिस रिपोर्ट इंगित करती है कि प्रतिवादी गणों को प्रोसेसिंग फीस की आवश्यकता होने के नहीं आवश्यकता होने के कारण जारी नहीं हो सके। तो जो आपका हाई कोर्ट के अंदर मामला था उसके अंदर लास्ट यही बात थी कि जो आपके जो प्रोसेसिंग फ़ीस है वो उन्होंने जमा नहीं कराई। अगर प्रोसेसिंग फ़ीस जमा नहीं करवाई उसी के कारण सुनवाई नहीं हो पाई और सुनवाई नहीं हो पाई तो इसका खामियाजा किन्हें भुगतना पड़ रहा है, जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनको भुगतना पड़ रहा है। तो मैं बता देता हूँ आपको कि जो आपका ग्रुप नंबर छप्पन के अंदर जो क्वेश्चन रिपीट हुए थे उनके वो जो मामला है उसकी सुनवाई तो आपकी बीस सितंबर को होगी और जो आपके अदर जो ग्रुप बचे हुए हैं उनका एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा उसकी सुनवाई एक सितंबर को हुई थी, जिसके अंदर HSSC ने प्रोसेसिंग फ़ीस जमा नहीं करवाई। अगर प्रोसेसिंग फ़ीस जमा नहीं करवाई तो उसकी अगली डेट मिली है तीन अक्टूबर। क्या मिली है? तीन अक्टूबर। तो तीन अक्टूबर को सुनवाई होगी, उससे पहले तो आपका कोई भी एग्ज़ाम होगा नहीं।
इसके अलावा आपका ग्रुप नंबर छप्पन का जो पेपर है वो बीस तारीख को पता चलेगा कि आपका पेपर रद्द होगा या फिर वो सौ क्वेश्चन में से वो सौ नंबर में से बनाएँगे या फिर वो सौ क्वेश्चन में से बनाएँगे या फिर वो फिफ्टी नाइन क्वेश्चन में से बनाते फोर्टी वन को रद्द करते वो जो कुछ भी करेंगे वो फैसला आएगा बीस सितंबर को और ये फैसला आएगा तीन अक्टूबर को। तो तीन अक्टूबर तक आपका कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा। इसके अलावा जो ग्रुप डी की बातें चल रही थी कि ग्रुप डी आपका सितंबर लास्ट या अक्टूबर फ़र्स्ट में करा लिया जाएगा तो अभी एक दो दिन के अंदर हमें पता चल जाएगा कि हो सकता है कि हमारा ग्रुप डी का एग्ज़ाम पहले कंडक्ट करा लिया जाए और हो सकता है कि आपका जो ग्रुप नंबर छप्पन है वो बीस तारीख को रद्द कर दिया जाए और जो तीन अक्टूबर को जो फैसला सुनाया जाएगा उसके अंदर जो आपके अदर जो ग्रुप है उनके एग्ज़ामों को भी रद्द कर दिया जाए और आपका जो सीईटी है उसको क्वालिफाई कर दिया जाए। ऐसी संभावनाएँ लग रही है मेरे को, लेकिन फिर भी देखते हैं क्या क्या होता है। ग्रुप डी पहले होता है या फिर नहीं होता है, अदर ग्रुप के एग्ज़ाम होते हैं या नहीं होते हैं, सीईटी क्वालिफाई होता है या नहीं होता है, जो भी कंडीशन होंगी वो देखी जाएँगी। लेकिन जो अगला सीईटी है आपका वो दिसंबर में बातें चल रही हैं कि दिसंबर में होगा, तो हो सकता है आपका सीईटी दिसंबर में हो जाए अगला। उसके अंदर तो क्या करेंगे, क्वालिफाई ही करेंगे। इसके अलावा अभी रिसेंटली अब haryanapolice की भर्ती भी आएगी, तो आपको कंटिन्यू तैयारी रखनी है। वैसे तो तैयारी करने का तो मन मन बच्चों का करता ही नहीं, क्योंकि HSSC ने माहौल ही ऐसा बना रखा है, बच्चों का तैयारी करने का तो मन करता ही नहीं। मन कहाँ से करे जब फिक्स नहीं होता कि जैसे कोई कहीं पर हमें जाना है और हमें यही नहीं पता कि जो लास्ट पॉइंट है हमारा वहाँ पर जा कर के हमें रुकना है, तब हम न तो जाने में क्या नहीं जा सकते, कोई भी काम अच्छा नहीं होगा। तो जब हमें फिक्स नहीं पता कि हमारा एग्ज़ाम कब होगा, एग्ज़ाम के सले एग्ज़ाम के अंदर सिलेबस क्या क्या आएगा, एडमिट कार्ड जो जारी करते हैं वो एक दिन पहले जारी करते हैं, तो बहुत ही बुरा हाल है हमारे हरियाणा में। तो इससे अलग तो जो अदर स्टेट के एग्ज़ाम है वही अच्छे हैं, क्योंकि अब जो दिल्ली पुलिस के फॉर्म स्टार्ट हुए हैं एक से तीस तारीख, इससे बढ़िया तो वही सबसे बेस्ट है। कम से कम वो टाइम से अब वो फॉर्म फिल करवाएँगे, टाइम से एग्ज़ाम करवाएँगे, टाइम से फिजिकल वगैरह होंगे और टाइम से क्या होगी उनके अंदर ज्वाइनिंग मिलेगी। तो जो भी दिल्ली पुलिस का इच्छुक है वो दिल्ली पुलिस की तरफ जा सकता है और देखते हैं क्या होता है। और हमारा channel GK BY MALARAM SIR, इसको आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। Thank you so much.